दोस्तों, आज का ये वीडियो सभी Senior Citizen के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, क्योंकि आज के इस वीडियो के अंदर हम दो स्कीम को कंपेयर करने जा रहे हैं। यानी Post Office की दो ऐसी स्कीम जो सबसे ज्यादा फेमस है Senior Citizen के अंदर, जिसको आज हम कंपेयर करके एनालिसिस करेंगे कि कौन सी स्कीम आपके लिए बेटर होने वाली है। अगर आप एक Senior Citizen है, रेगुलर इनकम कमाना चाहते हैं, या फिर अगर आप सिर्फ निवेश करना चाहते हैं, तो उस केस में कौन सी स्कीम आपके लिए बेटर होने वाली है, जिसके लिए हम कंपेयर करने जा रहे हैं Post Office की Senior Citizen सेविंग स्कीम। इसी के साथ हम कंपेयर करेंगे Senior Citizen सेविंग स्कीम को नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट, जो Post Office की है, सरकार द्वारा गारंटेड रिटर्न आपको देती है इन दोनों स्कीम के अंदर। तो बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है कि कौन सी स्कीम के अंदर हम निवेश करें, Senior Citizen सेविंग स्कीम के अंदर अगर हम निवेश करें या फिर नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट के अंदर निवेश करें। एक वरिष्ठ नागरिक है, अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट पड़ा हुआ है और निवेश करना चाहते हैं, तो आइए बताते हैं आपको कौन सा बेस्ट इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं, कौन सी स्कीम के अंदर डालकर कितना ज्यादा रिटर्न आप कमा सकते हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम एनालिसिस करेंगे कि क्या एज क्राइटेरिया होगा, इसके अलावा कितना आप मिनिमम और मैक्सिमम डिपॉजिट कर सकते हैं, दोनों स्कीम में किसमें ज्यादा फायदा आपको दिया जा रहा है, एटीसी का डिडक्शन हो गया या फिर प्रीमेच्योर विड्रॉल की बात हो गई, इसके अलावा कितना रिटर्न आपको मिलता है इसके बारे में भी हम डिस्कस करने जा रहे हैं। यानी 30 लाख रुपए अगर आप जमा कर देते हैं Senior Citizen सेविंग स्कीम में या नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट में, तो उस केस में दोनों स्कीम में कौन ज्यादा बेटर रिटर्न आपको देने वाला है। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको डिटेल में बताने वाले हैं कि कौन सी स्कीम आपके लिए बेटर होने वाली है, Post Office की Senior Citizen सेविंग सर्टिफिकेट या फिर नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट। तो वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को बिना देरी करते हुए। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को और सबसे पहले बात करते हैं एज क्राइटेरिया के बारे में, यानी कौन लोग जो है वो Senior Citizen सेविंग स्कीम के अंदर निवेश कर सकते हैं और कौन है जो नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट के अंदर निवेश कर सकते हैं, जिसको जानना आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले बात करते हैं Senior Citizen सेविंग स्कीम में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, यानी अगर आप एक इंडिविजुअल है, आपकी एज 60 साल से ज्यादा है, तो उस केस में आप Senior Citizen सेविंग स्कीम के अंदर निवेश कर सकते हैं। लेकिन अगर आपकी एज 50 साल या 55 साल है, 50 साल इन केस अगर आप डिफेंस एम्प्लॉय हैं तो भी आप इस स्कीम के अंदर निवेश कर पाएंगे। अगर आप एक सिविलियन एम्प्लॉय हैं तो उस केस में 55 साल की एज का क्राइटेरिया रखा है, आप इसमें निवेश कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई नॉन Senior Citizen है तो उस केस में वो इस स्कीम के अंदर निवेश नहीं कर सकता। लेकिन इसके ही विपरीत अगर बात करें एनएससी की, तो एनएससी में चाहे आप Senior Citizen हो या नॉन Senior Citizen हो, कोई भी इसमें निवेश कर सकता है, कोई भी एज क्राइटेरिया नहीं है। लेकिन एक पॉइंट यहां पर दिया गया है कि अगर आप एक माइनर है तो उस केस में 10 साल से कम अगर आपकी एज है तो उस केस में गार्जियन के नाम से अकाउंट खुलवाया जा सकता है। लेकिन अगर माइनर की एज 10 साल से ज्यादा है तो उस केस में माइनर खुद के नाम से भी अकाउंट खुलवा सकता है। तो यह एक कंडीशन है जो एनएससी के अंदर रखी गई है। लेकिन इसके अलावा अगर आप Senior Citizen के हिसाब से देखे जाए तो दोनों ही स्कीम के अंदर आप निवेश कर सकते हैं। चाहे आप Post Office की Senior Citizen सेविंग स्कीम के अंदर निवेश करें तो भी आप एलिजिबल है, या फिर अगर आप एनएससी एट इशू पांच साल की अगर लेते हैं तो उस केस में भी आप एलिजिबल है अगर आप एक Senior Citizen हैं। तो अब अपने नेक्स्ट पॉइंट पे कि कितना डिपॉजिट आप कर सकते हैं, कितना मिनिमम और मैक्सिमम डिपॉजिट कर सकते हैं दोनों स्कीम के अंदर।
आ जाते हो।
आइए इसको भी कंपेयर कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Senior Citizen सेविंग स्कीम के अंदर जो मिनिमम डिपॉजिट है वो आप एक हजार रुपये से अकाउंट जो है वो ओपन करवा सकते हैं। एनएससी के केस में भी आप एक हजार रुपये से मिनिमम डिपॉजिट करके अकाउंट खुलवा सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम डिपॉजिट की बात करें तो Senior Citizen सेविंग स्कीम में एक अप्रैल 2023 से आपको जो है मैक्सिमम डिपॉजिट जो है वो 30 लाख रुपए तक कर सकते हैं। यानी सभी Senior Citizen अकाउंट अगर आप मिलाते हैं तो उस केस में 30 लाख से ज्यादा मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट आप नहीं कर सकते। लेकिन इसके सामने अगर आप एनएससी की बात करें तो उसमें कोई भी मैक्सिमम लिमिट नहीं रखी गई है। यानी जो लोग हाईएस्ट इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, हाई रिटर्न पाना चाहते हैं, तो उस केस में वो 30 लाख से ज्यादा निवेश करना चाहते हैं तो एनएससी जो है वो उनके लिए बेटर ऑप्शन है। लेकिन अगर आप Senior Citizen सेविंग स्कीम में 30 लाख तक अगर निवेश करना चाहते हैं तो उस केस में आप 30 लाख से ज्यादा जो है अगर निवेश करते हैं तो उस केस में वापस पैसा जो है वो आपको रिफंड कर दिया जाएगा और जितने समय के लिए आपका पैसा रखा जाएगा 30 लाख से ज्यादा वो आपको Post Office की रेट के हिसाब से ब्याज दिया जाएगा। तो मैक्सिमम डिपॉजिट के केस में देखा जाए तो एनएससी जो वो बेटर है Senior Citizen सेविंग स्कीम से।
आ जाते
अब अपने थर्ड पॉइंट पे, यानी एटीसी का डिडक्शन जो है डिपॉजिट अगर आप करवाते हैं तो कौन सी स्कीम के अंदर आपको एटीसी का बेनिफिट दिया जाएगा। अगर आप Senior Citizen सेविंग स्कीम के अंदर सालाना डेढ़ लाख तक अगर डिपॉजिट करते हैं तो आपको एटीसी का बेनिफिट दिया जाएगा, यानी डिडक्शन अलाउ किया जाएगा डेढ़ लाख रुपए तक। मैक्सिमम आप इस स्कीम के अंदर जो वो तीस लाख से ज्यादा नहीं कर सकते। और अगर एनएससी की बात करें तो उस केस में भी आपको सेक्शन 80C का डिडक्शन अलाउ किया जाता है, यानी डेढ़ लाख तक का एनएससी के अंदर भी सालाना अगर आप निवेश करते हैं तो आपको सेक्शन 80C के तहत जो लिमिट दी गई है डेढ़ लाख की, उसकी छूट मिलती है। यानी दोनों ही स्कीम के अंदर अगर आप डेढ़ डेढ़ लाख रुपए किसी साल में निवेश करते हैं तो उस केस में दोनों ही स्कीम के अंदर आप टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं डेढ़ लाख रुपए तक। आ जाते हैं अपने फोर्थ पॉइंट पे, तो जो ब्याज आपको मिल रहा है Senior Citizen सेविंग स्कीम में या नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट में, क्या वो आपके लिए टैक्सेबल होगा या फिर एग्जेम्प्ट होगा? आइए जानते हैं। Senior Citizen सेविंग स्कीम की बात करें तो सालाना ब्याज अगर पचास हजार से ज्यादा आपको दिया जा रहा है तो उस केस में वो ब्याज आपके लिए टैक्सेबल हो जाएगा और आपका टीडीएस टेन परसेंट की रेट के हिसाब से डिडक्ट किया जाएगा। अगर टीडीएस से बचना चाहते हैं तो उस केस में आपको फॉर्म फिफ्टीन एच जो है Post Office में जाकर जमा करवाना होगा। एनएससी की बात करें तो जो ब्याज आपको दिया जा रहा है वो टैक्सेबल होगा, लेकिन वो जो ब्याज है वो आपके डिपॉजिट में जो है इंक्लूड हो जाता है, यानी इन्वेस्टमेंट हो जाता है। उस वजह से एटीसी का आपको डेढ़ लाख तक की छूट मिल जाती है, यानी जितना ब्याज आपको मिल रहा है उतनी की उतनी एटीसी की छूट आपको जो है मिल जाएगी। तो यहां पर जो है एनएससी के अंदर जो भी ब्याज आपको दिया जा रहा है, पचास हजार अगर आप Senior Citizen है तो पचास हजार का आप एटीटीबी के अंदर डिडक्शन ले सकते हैं, लेकिन इसके अलावा इससे ज्यादा अगर आपको ब्याज मिल रहा है तो उस केस में आप एटीसी के अंदर डेढ़ लाख तक की छूट ले पाएंगे, क्योंकि एनएससी का स्ट्रक्चर ही कुछ ऐसा है, जो भी इंटरेस्ट होगा वो आपका क्यूमुलेटिव हो जाता है, यानी आपका डिपॉजिट मान लिया जाता है, इन्वेस्टमेंट हो जाता है नेक्स्ट ईयर, जिस वजह से वो पूरा का पूरा जो डिपॉजिट है, जो भी इंटरेस्ट है वो पूरा डिपॉजिट मानकर एटीसी के अंदर आपको डेढ़ लाख तक की छूट भी मिल जाती है। तो इसकी स्कीम के अंदर ब्याज के केस के अंदर जो इंटरेस्ट आपको दिया जा रहा है उस केस में जो एनएससी है वो बेटर ऑप्शन है आपके Senior Citizen सेविंग स्कीम से। अपने फिफ्थ पॉइंट पे तो कितना ब्याज आपको दिया जाएगा दोनों स्कीम के अंदर, Post Office द्वारा जो जारी करी गई है 1 जुलाई से लेकर 30 सितंबर तक जो नई ब्याज दरें हैं उसके मुताबिक 8.2% का ब्याज सालाना ब्याज Senior Citizen सेविंग स्कीम के अंदर आपको दिया जाएगा, जो आपको पेबल क्वार्टरली बेसिस पर किया जाएगा, यानी 1 अप्रैल, 1 जुलाई, 1 अक्टूबर या 1 जनवरी, इस हिसाब से क्वार्टरली बेसिस पर आपको जो ब्याज पेबल किया जाएगा और सालाना के हिसाब से 8.2% तक का ब्याज आप Senior Citizen सेविंग स्कीम के अंदर कमा सकते हैं। एनएससी की बात करें तो 7.7% का ब्याज आपको कंपाउंडेड एनुअली दिया जाएगा, ना ही ये मंथली आपको पेबल किया जाएगा, ना ही क्वार्टरली पेबल किया जाएगा, यानी आपको 5 साल के बाद जब इसकी स्कीम की मैच्योरिटी आ जाएगी तब आपको पूरा का पूरा ब्याज जो है वो कंपाउंडेड आपको दिया जाएगा। तो 7.7% का ब्याज आपको एनएससी के केस में मिल जाता है और Senior Citizen के केस के अंदर आपको 8.2% का ब्याज मिलता है, जो हायर ब्याज मिलता है एनएससी से ज्यादा। तो इस केस में जो है Senior Citizen सेविंग स्कीम के अंदर आपको 8.2 यानी ज्यादा ब्याज दिया जाता है।
आ जाता है तो
अपने अगले पॉइंट पे तो मैच्योरिटी पीरियड क्या होगा, क्या आप अकाउंट को फर्दर एक्सटेंड करवा सकते हैं, जिसके लिए जानते हैं और कंपेयर कर लेते हैं दोनों ही स्कीम के अंदर। Senior Citizen सेविंग स्कीम की बात करें तो 5 साल की मैच्योरिटी पीरियड रखी गई है और इसी के साथ अगर एनएससी की बात करें तो 5 साल की मैच्योरिटी एनएससी में भी आपको देखने मिल जाती है, यानी जिस दिन से आपने अकाउंट ओपन करवाया उसके 5 साल के बाद आपका अकाउंट जो है वो मैच्योर कर दिया जाएगा। लेकिन Senior Citizen सेविंग स्कीम के अंदर आप 5 साल के बाद फर्दर 3 साल के लिए और अकाउंट को एक्सटेंड करवा सकते हैं। जो भी आपने अकाउंट एक्सटेंड करवाया उसमें जो ब्याज दर है आपको डेट ऑफ मैच्योरिटी यानी 5 साल के बाद जो मैच्योरिटी की जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होगी वही ब्याज दर आपको 3 साल के लिए फर्दर दिया जाएगा। लेकिन एनएससी के अंदर ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं है, आप अकाउंट को फर्दर एक्सटेंड नहीं करवा सकते हैं। आप जैसे ही आपका अकाउंट जो मैच्योर हो जाता है 5 साल के बाद आपको फ्रेश नई परचेज करनी पड़ेगी एनएससी सर्टिफिकेट, तभी आप उसमें निवेश कर पाएंगे। उस अकाउंट को आप जो फर्दर एक्सटेंड नहीं करवा सकते। एक बेटर ऑप्शन आपको Senior Citizen सेविंग स्कीम में देखने को मिल जाता है कि आप फर्दर अकाउंट को जो 3 साल के लिए एक्सटेंड करवा सकते हैं।
आ जाते हैं।
अपने अगले पॉइंट पे तो क्या आप अकाउंट जो वो ट्रांसफर कर सकते हैं किसी अनदर पर्सन को, आइए जानते हैं, कंपेयर कर लेते हैं दोनों ही स्कीम के अंदर कौन सा बेटर ऑप्शन इसके अंदर निकल के आता है। तो Senior Citizen सेविंग स्कीम की बात करें तो इन केस अगर अकाउंट होल्डर की डेथ हो जाती है तो उस केस में अकाउंट ट्रांसफर कर दिया जाएगा, जो भी स्पाउस होगी, चाहे वो जॉइंट होल्डर हो या फिर सोल नॉमिनी। कब तक? जब तक मैच्योरिटी नहीं आ जाती। लेकिन इसके अंदर 3 कंडीशन है, जिसमें पहली कंडीशन है जो भी स्पाउस होगी वो एलिजिबल होनी चाहिए Senior Citizen अकाउंट ओपन करने के लिए भी, यानी उसकी एज 60 साल या उससे ज्यादा होनी चाहिए, तभी अकाउंट जो वो ट्रांसफर किया जाएगा स्पाउस को।
या फिर अगर जो स्पाउस है जिसका कोई भी अनदर Senior Citizen अकाउंट नहीं होना चाहिए, यानी वो सिर्फ अपने जो डेथ हस्बैंड का जो अकाउंट है वही वो होल्ड करेगी, उसके अलावा उसके पास कोई भी अनदर Senior Citizen अकाउंट नहीं होल्ड होना चाहिए उस डेट पर जिस डेट पर उसको ट्रांसफर किया जा रहा है। इसके बाद जो थर्ड कंडीशन है, जो मेन कंडीशन है, जिसमें जो ब्याज दर है वो आपको Post Office सेविंग रेट के हिसाब से चार साढ़े चार परसेंट के हिसाब से ही दिया जाएगा, यानी आपको Senior Citizen सेविंग स्कीम के हिसाब से 8.2 परसेंट का ब्याज नहीं दिया जाएगा। जिस दिन से डेथ हो गई है और जिस दिन तक मैच्योरिटी आती है सिर्फ Post Office रेट के हिसाब से आपको ब्याज दिया जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों एनएससी के बारे में, तो उस केस में अगर किसी अकाउंट होल्डर की डेथ हो जाती है तो अकाउंट जो है सीधे सीधे जो नॉमिनी है, लीगल हायर है, उन्हें ट्रांसफर कर दिया जाएगा। अगर कोर्ट का ऑर्डर है तो उस केस में अकाउंट जो वो ट्रांसफर किया जा सकता है, या फिर अगर स्पेसिफाइड अथॉरिटी को ट्रांसफर किया जाता है इन केस अगर अकाउंट फॉरफिट हो जाता है। इसमें ऐसी कोई भी कंडीशन नहीं है कि अकाउंट ट्रांसफर होने के बाद आपको एनएससी का ब्याज नहीं मिलेगा लेकिन आपको Post Office सेविंग का ब्याज मिलेगा, ऐसी कोई भी कंडीशन एनएससी के केस में नहीं है। यानी एनएससी के केस के अंदर अकाउंट ट्रांसफर भी होता है तो उस केस में आपको 7.7 परसेंट तक का ब्याज मैच्योरिटी तक मिलता रहेगा। तो दोस्तों इन दोनों केस को अगर कंपेयर करें तो अगर ट्रांसफर के केस के अंदर एनएससी जो है वो Senior Citizen सेविंग स्कीम के मुकाबले ज्यादा बेटर ऑप्शन माना गया है। अमाउंट क्या आप प्री मैच्योर विड्रॉल करवा सकते हैं, क्लोजर करवा सकते हैं? अगर कभी भी आपको पैसे की जरूरत पड़ जाती है तो क्या आप अपना पैसा जो है इन स्कीम के अंदर से निकलवा सकते हैं? आइए जानते क्या है condition. Senior citizen saving scheme की बात करें तो जिस दिन आपने अकाउंट ओपन करवाया उसके बाद कभी भी आप प्री मैच्योर विड्रोवल यानी अपना पैसा पूरा का पूरा वापस क्लोज का अकाउंट क्लोज करवाकर पूरा का पूरा जो पैसा है वो वापस मंगवा सकते हैं। अगर आपने एक साल के अंदर अंदर अकाउंट को क्लोज किया है तो उस केस में कोई भी ब्याज आपको नहीं दिया जाएगा। कोई ब्याज अगर दे भी दिया तो उस केस में आपके प्रिंसिपल अमाउंट में से डिडक्ट कर लिया जाएगा। एक साल से दो साल की बात करें तो 1.5 परसेंट प्रिंसिपल अमाउंट में से आपका डिडक्ट कर लिया जाएगा। अगर आप क्लोज करवाते हैं Senior Citizen अकाउंट को। दो साल से पांच साल की बात करें तो एक परसेंट डिडक्शन होगा। अगर आपने अकाउंट को एक्सटेंड करवाया है तो उस केस में एक साल के बाद अगर क्लोज करते हैं तो कोई भी डिडक्शन आपका उसमें नहीं किया जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर एनएससी की बात करें तो उस केस में आप जो है अकाउंट को प्री मैच्योर विड्रोल नहीं करवा सकते, यानी पांच साल जब तक नहीं आ जाते तब तक आप अकाउंट से पैसा नहीं निकाल सकते। ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक है एनएससी के केस के अंदर। लेकिन आप Senior Citizen सेविंग स्कीम के अंदर देखें तो छोटी सी पेनल्टी एक परसेंट डेढ़ परसेंट पेनल्टी देकर आप अपना पैसा जो है, जो भी इन्वेस्टमेंट आपने किया है वो आप विड्रॉ कर सकते हैं। एनएससी की कुछ कंडीशन है जिसके अंदर आप जो है पैसा विड्रॉ कर पाएंगे अगर किसी अकाउंट होल्डर की डेथ हो जाती है। अगर सिंगल अकाउंट होल्डर है, जॉइंट अकाउंट होल्डर है तो सभी जॉइंट होल्डर की या किसी एक जॉइंट होल्डर की अगर डेथ हो जाती है तो उस केस में आप पैसा जो है विड्रॉ करवा सकते हैं, या कोर्ट का ऑर्डर ले आते हैं या फॉरफिट हो जाता है अकाउंट, तो इन केसेस के अंदर ही आप एनएससी के केस में जो अकाउंट जो है पैसा विड्रॉ कर सकते हैं। इसके अलावा जो अगर कोई अदर कंडीशन है, आपको ज़रूरत आन पड़ी है, मेडिकल को ज़रूरत आन पड़ी है, Post Office जाते हैं एनएससी के अंदर पैसा विड्रॉ करना चाहते हैं तो नहीं कर पाएँगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एनएससी से ज़्यादा मुकाबले जो Senior Citizen सेविंग स्कीम है प्रीमेच्योर विड्रॉल के केस के अंदर बेटर ऑप्शन है।
आ जाते
अपने अगले पॉइंट पे, नाइन्थ पॉइंट पे, यानी कितना रिटर्न जो है वो कौन सी स्कीम हमें ज़्यादा दे रही है, Senior Citizen सेविंग स्कीम या national saving certificate post office द्वारा, दोनों स्कीम गवर्नमेंट गारंटेड है। आइए जानते हैं कौन सी स्कीम ज़्यादा रिटर्न देती है। अगर आप 30 लाख रुपए निवेश करते हैं, हम मान के चलते हैं Senior Citizen सेविंग स्कीम के अंदर मैक्सिमम लिमिट 30 लाख है, जिस वजह से हमने एग्जाम्पल भी 30 लाख पर ही लिया है। यानी अगर आप 30 लाख रुपया निवेश करते हैं Senior Citizen सेविंग स्कीम के अंदर और एनएससी के अंदर, तो कितना रिटर्न आपको मिलता है मैच्योरिटी पर, आइए जानते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Senior Citizen सेविंग स्कीम के अंदर अगर आप निवेश करते हैं 8.2 परसेंट के हिसाब से पांच साल के लिए 30 लाख रुपए, तो उस केस में आपको जो टोटल इंटरेस्ट मिलेगा वो बारह लाख तीस हजार रुपए का मिलेगा। यानी क्वार्टरली की बात करें तो 61,500 का क्वार्टरली बेसिस पर आपको ब्याज मिलता रहेगा दोस्तों। लेकिन अगर एनएससी की बात करें तो 12 लाख नहीं बल्कि तेरह लाख forty seven thousand one hundred का ब्याज आपको कुल टोटल आप अर्न कर पाएंगे पांच साल के अंदर। तो दोस्तों हमने आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट तो बताई थी कि एसएससी की जो है Senior Citizen सेविंग स्कीम के 8.2 परसेंट है, लेकिन ब्याज जो है रिटर्न जो है वो आपको एनएससी के अंदर ज्यादा मिलेगा क्योंकि ये कंपाउंडेड हो रहा है। यानी अगर आप एनएससी के अंदर निवेश करते हैं Senior Citizen के मुकाबले तो उस केस में एक लाख सत्रह हजार एक सौ रुपए का extra saving, extra benefit, extra return आप कमा सकते हैं। इसके अंदर एनएससी जो है वो बेटर स्कीम है Senior Citizen सेविंग स्कीम के अंदर, जिसके अंदर आपको एक्स्ट्रा ब्याज मिल रहा है, ज्यादा रिटर्न आपको मिल रहा है। तो अब जल्दी से कंपेयर कर लेते हैं दोनों स्कीम के अंदर, सभी पॉइंट के अंदर कौन सी स्कीम जो है वो ज्यादा बेटर आपके लिए है। सबसे पहले हमने बात करी थी एज लिमिट की, जिसके अंदर एनएससी और Senior Citizen सेविंग स्कीम दोनों ही बेटर ऑप्शन है। इसके बाद हमने बात करी थी डिपॉजिट है, जिसके अंदर एनएससी जो है वो एक बेटर ऑप्शन माना गया है Senior Citizen सेविंग स्कीम से। और इसके बाद हम एटीसी की बात करते हैं, जो डिडक्शन की छूट मिलती है, जो दोनों ही केस में अलाउड की जाती है, यानी दोनों ऑप्शन ही बेटर है। नेक्स्ट हमारी जो है वो इंटरेस्ट टैक्सेबिलिटी की बात करते हैं, जिसमें एनएससी जो है वो बेटर ऑप्शन होगी। और मैच्योरिटी की बात करें, मैच्योरिटी इंटरेस्ट रेट की बात करें तो उस केस में Senior Citizen सेविंग स्कीम एक बेटर ऑप्शन माना गया है। इसके बाद हमारी ट्रांसफरेबिलिटी की बात आती है कि अकाउंट को अगर हम ट्रांसफर करते हैं तो उस केस में NSC is a better option than SCSS है। प्रीमेच्योर की बात करें तो senior citizen saving scheme better option है और रिटर्न की बात करें तो NSC is a better option than SCSS। यानी सभी को मिलाकर अगर देखें, अगर हम दोनों बोथ केसेस को हटाएं, एज क्राइटेरिया और एटीसी जो दोनों ही केस में मिलते हैं, इनको अलावा अगर हम देखें तो एनएससी का जो है वो चार ऑप्शन के अंदर एनएससी ज्यादा फायदा दे रही है और तीन ऑप्शन के अंदर Senior Citizen ज्यादा फायदा दे रही है। लेकिन ओवरऑल अगर हम देखें तो जो रिटर्न सबसे ज्यादा हमें मिल रहा है वो नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट में हमें एक लाख सत्रह।
हज़ार का एक्स्ट्रा रिटर्न मिल रहा है। लेकिन अगर हम रिक्वायरमेंट की बात करें, अगर कोई Senior Citizen है जिसे रेगुलर इनकम की जरूरत है, मंथली या क्वार्टरली इनकम की जरूरत है, तो वो Senior Citizen सेविंग स्कीम की तरफ जा सकता है। जो Senior Citizen है सिर्फ इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, उन्हें रेगुलर इनकम की जरूरत नहीं है, तो उस Senior Citizen ना ऑप्ट करके वो अगर एनएससी के अंदर जाते हैं तो उन्हें बेटर रिटर्न यानी ज्यादा रिटर्न मिल जाएगा।
तो आज।
आज के इस वीडियो के अंदर हमने कंपेयर करके आपको एनालिसिस करके बता दिया कि कौन सी स्कीम आपके लिए बेटर अगर आप एक Senior Citizen है, निवेश करना चाहते हैं Senior Citizen सेविंग स्कीम के अंदर या वर्सेस आप नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट में कौन सा बेटर ऑप्शन है, जिसके लिए हमने पूरा डिटेल वीडियो आज आपके लिए बनाया। अगर आपको लगता है ऐसे ही कंपैरिजन हम आगे आपके लिए लेके आए तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि हमारा जो नेक्स्ट कंपैरिजन है कौन सी स्कीम के सामने कौन सी स्कीम का हमें कंपैरिजन करना चाहिए, जिसको जानने के लिए आप अगला वीडियो अगर देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर सकते हैं। तो चैनल पसंद आए तो लाइक ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।